Hello world, welcome to another part of FastLED series. आज के वीडियो में हम सीखेंगे पापा के डांट से कैसे बचते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे RGB and HSV colour model के बारे में, जानेंगे FastLED library के कुछ कलर फंक्शंस के बारे में और सीखेंगे ब्राइटनेस कंट्रोल करना। लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों को एक होमवर्क दिया था, पूरे स्ट्रिप को रेड कलर करना। जैसे हमने पहले तीन एलईडीज को एड्रेस किया था, वैसे ही हम बाकी के एलईडीज को एड्रेस करेंगे और इसको रेड कलर करेंगे। जैसे डॉक्टर के पास सीपीआर होता है, वैसे ही हम इंजीनियर्स के पास भी एक सीपीआर होता है। तो हम कॉपी पेस्ट और रिप्लेस की मदद से कर देंगे इसको रेड, करते हैं इसको कंपाइल एंड अपलोड। तो हो चुका है हमारा LED Strip रेड। बहुत सारे प्रीबिल्ट कलर ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं, आप चाहो तो उन्हें ट्राई कर सकते हो, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। प्रीबिल्ट कलर में आप लोग ब्लैक देख के चौंक मत जाना, ब्लैक का मतलब है ऑफ। अगर आप किसी एलईडी को ब्लैक कलर करते हो तो वो ऑफ हो जाता है। और ये बना के मैंने अपने पापा को दिखाया तो पापा ने कहा,
बिजली का बिल तेरा बाप भरेगा।
फिर मुझे मिला एक चमत्कारी मेथड जिसने मेरी दुनिया ही बदल दी। Fast LED dot set brightness. इस ट्यूटोरियल के पर्पस के लिए मैं 20 यूज करता हूं ताकि कैमरा में आप लोगों को अच्छे से दिखे, लेकिन आप लोग 0 से लेके 255 तक कोई भी वैल्यू डाल सकते हो। हो सकता है हमने गोल अचीव कर लिया, लेकिन हम लोग इंजीनियर्स हैं, लेबरर्स नहीं, तो हमें अपने दिमाग से काम करना चाहिए। इसको बहुत सिंपल तरीके में हम लोग फॉर लूप से कर सकते हैं। For int i equals 0, i less than number of LEDs, फिर i plus plus, फिर LEDs i equals C R G B colon colon red, और नीचे fast LED dot show तो है ही। करते हैं इसको कंपाइल एंड अपलोड। तो 30 लाइन का कोड हमने बस 2 लाइन में कर दिया। यही होता है इंजीनियर्स का काम। यहां मैं आप लोगों को एक सीक्रेट बता देता हूं, किसी को बताना मत। फास्ट एलईडी में ऑलरेडी एक मेथड है जिससे हम लोग इसको एक ही लाइन में कर सकते हैं। फिल सॉलिड, फिर एलईडीज, फिर नंबर ऑफ एलईडीज, फिर colour, so C R G B red. करते हैं इसको कंपाइल एंड अपलोड। तो देखिए कुछ नहीं हुआ, मतलब हमारा कोड सही से काम कर गया है। अगर आपको आपके मन से कोई भी कलर देना है तो आप कैसे करेंगे? उसके लिए आपके पास दो ऑप्शंस हैं, RGB और HSV। RGB मतलब रेड, ग्रीन और ब्लू मेथड।
ये है एक थ्री डी कलर क्यूब। ये है रेड का एक्सिस, ये है ग्रीन का एक्सिस और ये है ब्लू का एक्सिस। हर एक साइड में 255 तक वैल्यूज हैं। ये है हमारा ओरिजिन। अभी मान लेते हैं हमें रेड कलर चाहिए, तो ये है रेड कलर का पॉइंट। यहां से हमको 255 पॉइंट रेड तक आना है। ना ही ऊपर जाना है ग्रीन की तरफ और ना ही पीछे जाना है ब्लू की तरफ। तो आर यानी रेड का वैल्यू हो गया 255, जी यानी ग्रीन का वैल्यू हो गया 0 और बी यानी ब्लू का वैल्यू हो गया 0। अभी मान लेते हैं हमें ये येलो पॉइंट तक आना है, तो रेड की डायरेक्शन में हम लोगों को 255 पॉइंट आना है, फिर ग्रीन की डायरेक्शन में 255 पॉइंट आना है। तो इसका कलर कोड होगा R two fifty five, G two fifty five and B equal zero. अभी मान लेते हैं हमें ये डार्क पिंक कलर चाहिए, तो इसके लिए हमको रेड की डायरेक्शन में 255 पॉइंट मूव करना है, फिर ब्लू की डायरेक्शन में 255 पॉइंट मूव करना है। तो इसका कलर कोड होगा R two fifty five, G zero और बी टू फिफ्टी फाइव। इसको घुमाने में मजा बहुत आ रहा है, आप लोग थोड़ा वेट कर लो, मैं इसको थोड़ा घुमा लेता हूं। तो ऊपर का सेम चीज हम लोग RGB मेथड में करेंगे, लेकिन इस बार हम इसका कलर ब्लू कर देंगे ताकि हम लोगों को चेंज पता चले। तो फील सॉलिड, एलईडीज, नम एलईडीज, फिर C R G B, R zero, G zero, B two fifty five. करते हैं इसको कंपाइल एंड अपलोड। तो जल गई हमारी नीली बत्ती। HSV मतलब ह्यू जो होता है एक्चुअल कलर, फिर सैचुरेशन और वैल्यू या ब्राइटनेस कुछ भी बोल सकते हो। इमेजिन करो ये एक सिलेंडर है और इसका एक हिस्सा कटा हुआ है। इमेजिन क्या करना, आपको तो सामने ही दिख रहा है। अगर हम इसको घुमाते हैं या फिर ऐसे बोले कि हम इसका अगर एंगल चेंज करते हैं तो कलर चेंज हो रहा है। अगर हम इस कटे स्लाइस में नीचे से ऊपर जाते हैं तो इसका ब्राइटनेस बढ़ता है, और अगर हम बाहर की तरफ जाते हैं तो इसका सैचुरेशन ज्यादा होता है, और अगर हम सेंटर की तरफ जाते हैं तो इसका सैचुरेशन कम होता है। अगर हमें पर्पल कलर चाहिए तो उसके लिए हमें पहले सही एंगल पे इसको घुमाना है। तो पर्पल, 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 ये रहा।
अभी मुझे इसके आसपास आना है तो मैं इसका सैचुरेशन थोड़ा बढ़ा दूंगा और इसका ब्राइटनेस थोड़ा बढ़ा दूंगा। तो हम लोग पहुंच गए यहाँ पे। लेकिन अगर हम ब्राइटनेस और सैचुरेशन को फिक्स रखते हैं और यहाँ पे इसका एंगल चेंज करते हैं तो देखिए ये कलर चेंज हो रहा है। तो होपफुली आप लोगों को समझ आ ही गया होगा मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ। यहाँ मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूं, यहाँ पे ह्यू आपको 0 से लेके 359 तक नहीं मिलेगा, वो यहाँ पे रीमैप होके 0 से 255 तक आता है और सैचुरेशन और वैल्यू भी रीमैप होके 255 तक होता है। तो फील सॉलिड एलईडीज, फिर नम एलईडीज, CHSV 120, 255, 255 करते हैं इसको कंपाइल एंड अपलोड। तो ये देखिए हमारा LED Strip हो चुका है ग्रीन। अभी थोड़ा मजा करते हैं। अभी हम इसको फिल करेंगे Gradient Colour से। तो हम क्या करेंगे, हर एक एलईडी में ह्यू चेंज करेंगे, सैचुरेशन और वैल्यू एकदम सेम रखेंगे। तो ग्रेडियंट में जैसा एक स्टार्टिंग कलर होता है और एक एंड कलर होता है, वैसे ही हम लोग दो कलर पिक कर लेंगे, फिर दोनों में ह्यू का डिफरेंस करके देखेंगे और उसको 30 हिस्सों में डिवाइड कर देंगे। तो हम लोगों को पता चल जाएगा हर एक एलईडी में कितना ह्यू का डिफरेंस होगा। 30 से इसलिए डिवाइड करना है क्योंकि हमने 30 एलईडीज लिया है। तो मैं एक स्टार्टिंग ह्यू लेता हूं और एक एंडिंग ह्यू लेता हूं। Int start hue equals 100, int end hue equals 220। अभी इनका डिफरेंस निकालते हैं और देखते हैं हर एक एलईडी में हम लोगों को कितना ह्यू का चेंज करना पड़ेगा। बहुत ही सिंपल है, मैं बस इंटीजर वैल्यू लूंगा। So int hue change equals end hue minus start hue और इसको मैं डिवाइड कर दूंगा नंबर ऑफ एलईडीज से, ताकि ये प्रोग्राम डायनामिक बना रहे। तो हर एक एलईडी को एक्सेस करने के लिए हम लोगों को फॉर लूप चलाएंगे जो आप लोगों ने ऊपर देखा, और हर एक एलईडी को एड्रेस करके कलर चेंज करेंगे। So LEDs equals CHSV start hue plus hue change into I 255 255। हर बार हम ह्यू चेंज को आई से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि हर चीज फास्ट एलईडी के रेस्पेक्ट में ही हो रहा है। एक एलईडी में अगर ह्यू चेंज होगा 4 तो नेक्स्ट वाले में होगा 8, फिर 12, फिर 16, फिर 20 एंड सो ऑन।
करते हैं इसको कंपाइल एंड अपलोड। मोगैम्बो खुश हुआ। As I said, we are engineers not labourers. तो फास्ट एलईडी ने इसको भी आसान करके हम लोगों को दे दिया है। हमें बस करना है fill gradient, LEDs, number of LEDs, फिर starting colour CHSV starting hue 255 255, फिर ending colour CHSV end hue 255 255, फिर कलर चेंज का डायरेक्शन। तो मैं यहाँ पे दे रहा हूँ फॉरवर्ड ह्यूज। यहाँ पे हम लोगों को चार ऑप्शंस मिलते हैं, forward hues, backward hues, shortest hues, longest hues. आपको जो पसंद है आप वो करो। करते हैं इसको कंपाइल एंड अपलोड। वल्ला हबीबी। फिल ग्रेडियंट में और भी ऑप्शंस है, लाइक हम सारे एलईडीज को कलर ना करके एक सेगमेंट चूज कर सकते हैं और उसको कलर कर सकते हैं। तो मैं पहला पांच एलईडी को टारगेट करूंगा, फिर पांच एलईडी का गैप दूंगा और फिर 11 से लेके 16 तक इसको प्रिंट करूंगा। तो फिल ग्रेडियंट एलईडीज, यहाँ पे एलईडी का नंबर देना है, इंडेक्स नहीं, ये आप ध्यान में रखना। तो मैं पहला एलईडी को चूज करता हूँ, फिर स्टार्टिंग कलर, फिर एंडिंग एलईडी का नंबर, फिर एंडिंग कलर, फिर फॉरवर्ड ह्यूज, फिर सिमिलरली 11 से लेके 16 तक एलईडीज के लिए हम सेम चीज करेंगे। करते हैं इसको compile and upload. Yes, we are successful. तो इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूं और रिवर्ट करता हूं पहले की कोड में। अगर मैं स्टार्ट ह्यू को 0 कर देता हूं और एंड ह्यू को 255 कर देता हूं तो क्या हो सकता है? शायद आप लोगों को पता ही है, चलिए देखते हैं। Int start hue 0, int end hue 255, करते हैं इसको कंपाइल एंड अपलोड। वल्ला हबीबी, लेकिन हम तो ठहरे इंजीनियर, शॉर्ट करते जाएंगे डॉक्यूमेंटेशन खोल के, कोई मेथड ढूंढ लाएंगे। फास्ट एलईडी में और एक फंक्शन है, fill rainbow. Fill rainbow LEDs, फिर नंबर ऑफ एलईडीज, फिर स्टार्टिंग ह्यू और हर एक एलईडी में ह्यू का डिफरेंस। अगर हम अपने फंक्शन से कैलकुलेट करेंगे 255 माइनस 0 डिवाइडेड बाय 30 का इंटीजर वैल्यू 8 ही आता है। करते हैं इसको कंपाइल एंड अपलोड। बूम।
अगर हम हर बार ह्यू का वैल्यू इंक्रीज करेंगे तो देखिए क्या होता है। सारे ह्यू वैल्यू के लिए हम लोग लूप चलाएंगे, तो हमें लूप चलाना है 0 से लेके 255 तक। For int i equals 0, i less than 255, i plus plus, फिर fill rainbow, LEDs, num LEDs, i 8, और fast LED dot show function को मैं बाहर से अंदर कर देता हूं। करते हैं इसको कंपाइल एंड अपलोड। मजा आ गया गुरु, अपना रेलगाड़ी हो गया है शुरू। आप लोगों के इफेक्ट्स मुझको जरूर सेंड करना इंस्टाग्राम पे। और नोट में मैं आपको बता दूं, fast LED dot show इसको हर बार आपको कॉल करना है, नहीं तो आपके एलईडी में कोई भी कलर शो नहीं करेगा। तो एंजॉय कीजिए अपना रेलगाड़ी। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में।